Unlock your success with Learn and Grow Better channel. Hello my dear students, I hope आप सभी ने चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दिया होगा। अगर नहीं किया तो जल्दी से जाइए and don't forget to hit the bell icon so that you never miss any video. Are you ready to go? Let's get started. As you already know, हम कर रहे थे science class 10 chapter 1 chemicalreactionsandequations की short question answer discussion. So आपने अभी तक बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं मेरे साथ वीडियोस के थ्रू समझे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हो। हर कॉन्सेप्ट जो है इन अ ईजी वे आपको समझाया जा रहा है ताकि आप उन चीज़ों को रिकॉल कर पाओ बार बार। सारी वीडियोस जो है प्लेलिस्ट की फॉर्म में अवेलेबल है चैनल पर। कॉन्सेप्ट को समझना है, याद नहीं करना, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है क्योंकि ह्यूमन माइंड जो है हर चीज़ को याद नहीं कर सकता। तो आपको कॉन्सेप्ट को समझना है और जब आप एक वीडियो दो बार भी देख लोगे तो आपको ईजिली वो चीज़ जो है आपके माइंड में डेवलप हो जाएगी, तो आंसर करना बहुत ईजी हो जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चंस को घुमाकर आपसे पूछा जाएगा, बस आपको ध्यान रखना है जो आपने समझा है उसे अप्लाई करना है। So are you ready to go? Let's get started. 28 है, write a balance equation for the following chemical reactions. The first one is hydrogen combines with chloride and form hydrogen chloride. तो अब आपकी बैलेंसिंग स्टार्ट होती है। तो बैलेंसिंग का स्टेप है, पहले आपको कुछ चीज़ें याद करनी पड़ेंगी तभी आप इन सब बैलेंसिंग को सॉल्व आउट कर पाओगे। तो जो क्लास नाइन्थ में आपने आयंस वाला टेबल पढ़ा था जिसके ऊपर प्लस और माइनस चार्जेस होते हैं एटम्स के, उन्हें हम आयंस बोलते हैं। तो उस टेबल को आपको अच्छे से याद करना है। इवन प्रैक्टिस करते करते वो अपने आप याद हो जाएगा। और अभी जो हम फॉर्मूले बनाएंगे क्रिस क्रॉस मेथड से, वो भी अपने आप ही आपको क्या होंगे, बनाने आ जाएंगे। आपको बनाने ही नहीं पड़ेंगे, डायरेक्ट आप आंसर लिख पाओगे। बस बैलेंसिंग के ऊपर थोड़ा सा आपको काम करना है। So are you ready to go? Let's get started. तो हाइड्रोजन का तो हमें ऑलरेडी पता है, हाइड्रोजन जो है एच टू होता है, क्लोराइड जो है वो सी एल होता है। ध्यान रखना है, क्लोरीन नहीं बोला यहाँ पर, क्लोराइड बोला है। तो क्लोराइड के लिए सिर्फ सी एल लिखेंगे, सी एल टू नहीं लिखेंगे। अगला बनेगा क्या, हाइड्रोजन क्लोराइड। तो हाइड्रोजन क्लोराइड यानी कि एच सी एल बनेगा। ये फॉर्मूला तो ऑलरेडी आपको पता ही है, है ना। चलो अब हमें क्या करना है, बैलेंसिंग करनी है। तो बैलेंसिंग करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इन सब के बाहर क्या करना है, हमें बॉक्स बना देने हैं। यानी कि हाइड्रोजन के आगे बॉक्स बना दिए, क्लोरीन के आगे बॉक्स बना दिया और एच सी एल के आगे मैंने क्या कर दिया, बॉक्स बना दिया। अब बॉक्स बनाने के बाद जितने नंबर ऑफ एटम्स हैं वो आप लिख लो। जैसे क्या क्या नंबर ऑफ एटम्स है, नंबर ऑफ एटम्स में जैसे हमारा क्या क्या है, हमारा है हाइड्रोजन, उसके बाद और क्या है हमारा, हाइड्रोजन के बाद है हमारा क्लोरीन सी एल, बस यही दो एटम है। अब आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड भी काउंट करना है और राइट साइड भी काउंट करना है। हाइड्रोजन की काउंटिंग करो, हाइड्रोजन के आगे कुछ है? नहीं। नीचे कुछ है? हाँ है। कितने? टू। अब वहां पर भी देखो हाइड्रोजन कहाँ है, यहाँ पर है। आगे कुछ है? नहीं। नीचे कुछ है? नहीं। मतलब क्या है, वन है। बिल्कुल ऐसे ही सी एल के लिए देखो, आगे कुछ है? नहीं। नीचे कुछ है? नहीं। मतलब क्या होगा, वन। अब यहाँ सी एल देखो, यहाँ पर सी एल में आगे कुछ है? नहीं। नीचे कुछ है? नहीं। कितना होगा, वन। तो बैलेंसिंग करनी किसकी है, यहाँ पर करनी है। तो जहाँ पर कम है उसको देखो, अगर वन को हमें टू बनाना हो तो क्या करना पड़ेगा, वन को टू बनाने के लिए वन को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हमने क्या करा, प्रोडक्ट साइड में जहाँ हाइड्रोजन है वहाँ हमें टू लगाना है। तो जैसे ही हम टू लगाएंगे तो कहाँ लगाएंगे, हम लगाएंगे बॉक्स के बाहर टू, क्योंकि बॉक्स के अंदर हम कुछ नहीं कर सकते। तो बॉक्स के बाहर हमने यहाँ लगा दिया टू। तो जैसे ही हमने टू लगाया तो वो हाइड्रोजन को भी टू बना देता है और क्लोरीन को भी टू बना देता है, यानी कि प्रोडक्ट साइड में क्लोरीन अब कितना हो गया हमारा, टू हो गया। अब अगर क्लोरीन टू हो गया तो यहाँ पर भी तो हमें चेंज करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर चेंज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर भी टू लगाना पड़ेगा। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, हमारी बैलेंस इक्वेशन बन जाएगी H two plus two C L gives two H C L. I hope आपको बैलेंसिंग क्लियर होगी। बिल्कुल ऐसे ही सेकेंड और थर्ड को भी ट्राई करते हैं। सेकंड में क्या है, बेरियम क्लोराइड। तो बेरियम का हमारा सिंबल होता है बी ए। पहले आप फॉर्मूला बनाना सीखो, बी ए, और क्लोराइड का होता है सी एल। तो बी ए के ऊपर क्या आता है, टू होता है, और क्लोराइड का वन होता है। तो जब हम क्रिस क्रॉस करेंगे तो क्या बन जाएगा, B A C L two, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ठीक है ना। B A C L two, ये बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला है। बेरियम क्लोराइड को एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ रिएक्ट कराया गया। एल्यूमिनियम का क्या होता है, ए एल, और सल्फेट का होता है S O four two minus होता है, तो वो टू कहाँ आ जाएगा, यहाँ। और एल्यूमिनियम का होता है three, A L three plus होता है। तो ये क्रिस क्रॉस करोगे और फॉर्मूला बन जाएगा आपका A L two S O four. अब एस और ओ दो अलग-अलग एटम है, इसलिए हमें यहाँ ब्रैकेट लगाना पड़ेगा और थ्री लगाना पड़ेगा उसके पैरों में। ये चीज़ ध्यान रखनी है। क्रिस क्रॉस करने के बाद ये जो थ्री टू वन लगाते हैं, ये हमें कहाँ लगाना है, एटम्स के पैरों में लगाना है। तो ये हो गया एल्यूमिनियम सल्फेट का फॉर्मूला। आई होप क्लास नाइन का कॉन्सेप्ट आपको याद आ गया हो कि कैसे फॉर्मेशन करी थी आपने फॉर्मूलाज बनाने की। बिल्कुल ऐसे ही बेरियम सल्फेट और एल्यूमिनियम क्लोराइड का भी आप फॉर्मूला बना लेंगे। अब करनी है आपको बैलेंसिंग। तो क्या अलग-अलग एटम से एक एक करके ट्राई करो। यस, सबसे पहले आपका एटम है बी ए, और क्या एटम है? सी एल और एल्यूमिनियम, उसके बाद हमारा है सल्फर और ऑक्सीजन। लेफ्ट और राइट साइड में काउंट करोगे और देखोगे कि इक्वेशन क्या है, कैसे बैलेंस होगी। अगर आपको करते हुए कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मैसेज करोगे। बिल्कुल ऐसे ही थर्ड वाला भी ट्राई करोगे जिसमें मैंने फॉर्मूलाज जो है वो बनाकर आपको दे दिए हैं। आपको थर्ड वाले भी बैलेंसिंग ट्राई करनी है और अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मैसेज करना है। Till then, take care. Thanks for watching and please subscribe the channel. Don't forget to hit the bell icon.